हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। और आज हमने मसाला पनीर बनाए हैं। पनीर तो बहुत तरीके के बनते हैं, पर हमने थोड़ा अलग और डिफरेंट थोड़ा, अगर आपके पास मटर नहीं है, शिमला वाला नहीं बनाना, शाही नहीं बनाना तो ये मसाला पनीर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके लिए हमने मीडियम साइज़ का तीन प्याज कट करके पतले पतले रखे हैं और ये चार पाँच हरी मिर्च है और ये थोड़ी सी टुकड़े अदरक का और ये एक कली लहसुन का दिख रहा और ये ये तेज़पत्ता और ये दालचीनी एक है और थोड़ी सी बड़ी इलायची और ये दो दो बड़े साइज़ के टमाटर है, उसको हमने कट करके रखा। और कढ़ाई में हम तेल कम से कम कुकिंग ऑयल हम एक बार में ही पचास ग्राम डाल देंगे। और इसको हम पहले ना प्याज को क्या करेंगे, थोड़ी सी ब्राउन हम इसको फ्राई करेंगे, जैसे थोड़ा हल्का वो उसके लिए फ्राई होता है ना, ये पुलाव के ऊपर डालते हैं उसके जैसा थोड़ा सा हल्का, वो उसके एकदम कुरकुरा नहीं, थोड़ा हल्का इसको ब्राउन हम पूरा प्याज को डाल के फ्राई करेंगे और मसाले की तैयारी करेंगे। फ्राई करके ऐसे भी पीस देते हैं और ये करते हैं, लेकिन क्या है ना कि अगर आप फ्राई करके पीसते हैं तो मसाला का ग्रेवी टेस्टी बनता है, बहुत ही टेस्ट अलग ही आता है इसका फ्लेवर। और आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, बनाएँगे ना तो ज़रूर आप उंगली चाटते रह जाएँगे। और ये देखिए, ये ब्राउन फ्राई हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। और हम ये इसके सहारे से, छन्नी के सहारे से हम इसको निकाल के एक प्लेट में रख देंगे ताकि ठंडा हो जाए। और जो लहसुन अदरक का टुकड़ा लिए थे ना, उसको भी थोड़ा सा हल्का फ्राई कर देंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का फ्राई करना है। और देखिए हम दो चार बार उलट पुलट करने के बाद से थोड़ा फ्राई हो जाएगा। और फिर हम उसको भी उसी प्लेट में निकाल देंगे जिसमें हमने प्याज को निकाल के रखा है। और प्याज ठंडा होने के बाद से हमने लहसुन अदरक और ये प्याज इसको हम मिक्सी में पीस के पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना के इसको हम साइड में रखेंगे। और इसमें देखिए हम जार में डाल दिए हैं और जार में डालने के बाद से हम ढक्कन लगा के इसको मिक्सी में पीस देंगे। और ये ज़्यादा महीन भी नहीं है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है। और कि इसका पेस्ट हम निकाल देंगे। इसमें पानी नहीं डालना है, ओनली इसमें प्याज और अदरक और लहसुन ऐसे ही पीसना है बिना पानी डाले हुए। और इसको पीस के हमने पेस्ट को निकाल लिया एक प्लेट में। और उसी में हम क्या करेंगे ना, जो टमाटर काट के रखे हैं मीडियम साइज़ का, दो ये छोटा छोटा तीन टमाटर था, और इसको हमने इसको भी पीस के एक कटोरी में निकाल देंगे। और जो तेल बची थी ना, उन प्याज को जो हमने तल के रखा था उसका तेल ही बचा था, जो उसी में हमने ये बड़ी इलायची और दालचीनी का एक टुकड़ा और ये दो तेज़ पत्ते और एक छोटा स्पून हमने जीरा डाला है।
तड़के के लिए। ये क्या है ना, दालचीनी और इलायची डालने से ना फ्लेवर अच्छा आता है और बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपको खाली मसाला पनीर खाना है तो। और उसके बाद से ये हमने ना इस घर के बनाया हुआ लाल मिर्च है, ये इसमें कोई कलर नहीं डाला हुआ है, घर का बनाया हुआ दो चम्मच हमने लाल मिर्च डाला है, इसीलिए आपको ब्राउन दिख रहा है, ये रेड नहीं दिख रहा है, घर का बनाया हुआ है। और बहुत ही तीखा है, हमने दो चम्मच डाला है इसको, तो इससे थोड़ा सा कलर अलग होगा, क्योंकि अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च है तो वो डालिएगा। और और इसमें हमने जो अदरक लहसुन और जो प्याज का पेस्ट बनाया था ना, अब इसको हम उसी तेल में और मिर्ची जो डाले थे उसमें ही डाल के हम इसको मिक्स करेंगे। और क्या करेंगे ना कि ये ज़्यादा तो कम से कम तो ये पका ही है, आधा तो हमारा कुक हो गया था प्याज और इसका पेस्ट है, तो हम इसको दो मिनट ही कुक करेंगे प्याज को। और उसके बाद जो हमने ये टमाटर पीस के रखा है उसको डाल दिया। और डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से, टमाटर तो कच्चा ही था, आप चाहे तो टमाटर को भी थोड़ा सा पका सकते हैं, पका के भी डाल सकते हैं, और कच्चा भी अच्छा लगता है, कच्चा भी टेस्टी ही बनता है। और इसको मसाला में हम थोड़ा मिक्स करेंगे अच्छे से, एकदम अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसको कम से कम दो मिनट हम इसको ढक के पकाएंगे मसाला को। और ये हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, हमने नमक पहले ही डाल दिया है। और क्या करना है ना कि इसको अच्छे तरह से मसाला को ही भूनना है। मसाला ही भूनने का मेन इसमें तरीका होता है। और सूखा मसाला हमने थोड़ी सी लिया है। इसमें क्या है, ये हमने ये गरम मसाला और एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच हमने धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर लिया था। ज़्यादा हमने मसाला नहीं ली डाला है बुका हुआ, क्योंकि जो ये प्याज और टम, प्याज टमाटर और जो अदरक लहसुन का पेस्ट था ना, उसी से ग्रेवी अच्छी बन जाती है। थोड़ी सी हमने फ्लेवर के लिए हमने पाउडर डाला है। और इसमें हम थोड़ा सा उसका मसाला का ही पानी डाल के अभी मसाला को फ्राई करेंगे और आप थोड़ा ढक के, और आप कितना ग्रेवी चाहते हैं ना उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। हम तो थोड़ा ज़्यादा ग्रेवी पसंद करते हैं कोई भी मसाला वाला सब्ज़ी में, तो आपको आपके ऊपर है, आप सूखा ग्रेवी बना सकते हैं। और हम एक गिलास दिखा रहे हैं, उससे हमने एक गिलास पानी डाल रहे हैं। थोड़ी सी मुझे ग्रेवी पसंद है, आप लोगों को अगर नहीं पसंद तो आप सूखा मसाला इसको बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसमें हमने एक गिलास ये पानी डाल के और इसको हम अच्छी तरह से खौला लेंगे। अच्छी तरह से अगर उबाल आ जाएगा तब हम इसमें पनीर डालेंगे। और पनीर को हमने फ्राई नहीं किया है, पनीर को हमने कच्चा ही रखा है।
और इसमें हम अपने पानी डालने के बाद से इसको हम थोड़ा ढक देंगे कि इसमें अच्छे तरह से उबाल आए। और ये हमने 400 ग्राम पनीर लिया था, क्योंकि थोड़ा दो चार आदमी को खिलाना था तो 400 ग्राम का पनीर है। आप जितना चाहिए 100 ग्राम 200 ग्राम, आप जितना चाहिए, जिस फैमिली के हिसाब से आप बना सकते हैं। और इसको हमने ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ में हम इसको कट करके कच्चा ही डालते हैं। अगर आपको फ्राई करना है तो आप फ्राई कर सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं है। और ये देखिए हमने इसको सारे पनीर को ये टुकड़ों में कट करके प्लेट में रखेंगे जब तक ये मसाला हमारा बॉयल हो रहा है। मसाला में एक से दो उबाल आने के बाद से हम इसको डाल के और थोड़े देर हम इसको उबाल करेंगे पनीर को डालने के बाद से, क्योंकि मसाला हमारा ऑलरेडी पक गया है। और ये देखिए हमारे मसाले में उबाल आ गए हैं और कलर भी चेंज होता है। उबाल आने और मसाला पकने का ना एक और भी चीज़ है, जो आप ऑयल डालते हैं ना तो मसाला अगर पक जाता है ना तो ऑयल ऊपर आ जाता है, ये भी एक तरीका है। और देखिए हम पनीर को पूरा अपना डाल दे रहे हैं और डालने के बाद से भी हम थोड़ी देर इसको पकने देंगे ताकि पनीर में मसाला अच्छी तरह से भींग जाए और देखने में अच्छी लगे। तो इसके बाद से हम इसको ये करेंगे। देखिए हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर पकने देंगे, ज़्यादा देर नहीं। थोड़ी देर पकने के बाद से हम इसको थोड़ी मिक्स करने के बाद हम थोड़ी देर मसाला पनीर एक में एकदम मिक्स हो जाए। और ये जो हरी मिर्च हमने जो काट के रखा था ना, मिक्स होने के बाद ही हमने इसको ऊपर से थोड़ी सी अच्छा देखने के चक्कर में दिखता है, लुक अच्छा आता है। और लास्ट में जब आपका सब कुछ फाइनल हो जाता है ना, तब आप एक छोटी कटोरी से, माने बड़े चम्मच से तीन स्पून आप दही डाल सकते हैं। उससे क्या है ना, आपका ग्रेवी तो अच्छा बनता ही है और टेस्ट में जो टेस्ट आता है ना वो तो पूछिए ही मत, बहुत ही टेस्टी होते हैं और लाजवाब होते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। और आप तीखा तो अपने अनुसार बना सकते हैं, आपके घर में कितने तीखे लोग खाते हैं उसके हिसाब से। हम हम लोग थोड़ा ज़्यादा तीखा खाते हैं इसलिए मिर्ची ज़्यादा डालते हैं, आप अपने हिसाब से तीखा डाल सकते हैं। और ये देखिए हमने मसाला को ये कर दिया, मिक्स कर दिया उसमें दही में डालने के। और सीक्रेट एक ये है ना, इसमें आप लास्ट में एकदम एक स्पून, छोटा स्पून घी डालिए। घी डालने के बाद से क्या है ना कि इसका बहुत ही अच्छा ग्रेवी बनता है और बहुत फ्लेवर अच्छा आता है। और उसके बाद से इसको थोड़ा सा एक मिनट इसको पकाना है, ज़्यादा टाइम नहीं। इसको एक मिनट ये घी डालने के बाद से एक मिनट इसको बॉयल करने के बाद सिर्फ अब रेडी ही हो गया हमारा ये मसाला पनीर, ऑलरेडी पूरा रेडी हो गया है। और इस पर अगर फ्रेश धनिया है तो थोड़ा सा आप डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं है तो थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालिए। और खाने के लिए अब इसको आप बर्तन में सर्व कर सकते हैं। जिस चीज़ से आप खाना चाहते हैं, पूड़ी, पराठे, रोटी या चावल, किसी चीज़ से भी आप इसको सर्व करके खाइए और एक बार ज़रूर मसाला पनीर ये ट्राई कीजिए और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और देखिए हमने इसको थोड़ी देर पकने के बाद मिक्स हुआ और मिक्स करने के बाद से हम इसको अब क्या करेंगे कि अब इसको हम निकाल देंगे एक प्लेट में। अब बहुत ही टेस्टी बन गया है, बहुत देखने में अच्छा लग रहा है। और इस एक प्लेट में अपने निकाल दिया है और निकालने के बाद से भी थोड़ी सी हमने ऊपर से धनिया पत्ता डाला है। और ये देखिए कितने ही टेस्टी और मज़ेदार दिख रहा है। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए कीजिए। Thanks for watching, thank you so much आप लोगों को।